नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और जैसे कि हमने नाइन्थ क्लास का जो थर्ड चैप्टर है वो शुरू कर रखा है, ड्रेनेज। और इस ड्रेनेज के अंदर हम जो इंडियन जो हिमालयन रिवर्स हैं उनको डिस्कस कर चुके हैं। आज इस चैप्टर के अंतर्गत हम Peninsular Rivers को डिस्कस करेंगे और इनमें देखेंगे कि विभिन्न नदियों के जो ओरिजिन्स हैं, ओरिजिन कहाँ से हैं और किस दिशा में वो बहती हैं और इनकी प्रमुख नदी कौन-कौन सी हैं और क्या इनके अंदर डिफरेंस है वो देखेंगे हम। क्योंकि ज्योग्राफी की या एनसीईआरटी की कोई भी बुक हो, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल एवं इकोनॉमिक्स, इनसे जो है हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का क्या आधार तैयार होता है, ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए बेस तैयार करते हैं। इसलिए ये वीडियो सभी, चाहे स्कूल गोइंग चाइल्ड हो, विद्यार्थी हो, स्कूल का विद्यार्थी हो या कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण वीडियोज हैं ये। तो देखिए, Peninsular प्लेटू को हम डिस्कस कर रहे हैं, जो Peninsular Rivers हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं हम। The main water divide in peninsular India is formed by the Western Ghats. देखिए, हमारा जो प्रायद्वीपीय पठार है इसमें प्रमुख जो जल विभाजक का काम करता है वो जल विभाजक का काम करता है आपका जो पश्चिमी घाट है वो, which runs from north to south close to the western coast, जो पश्चिमी तट के साथ साथ उत्तर से दक्षिण दिशा के, उत्तर से दक्षिण दिशा में समानांतर है पश्चिमी तट के। पश्चिमी तट के उत्तर से लेकर के, ये उत्तर से लेकर के यहाँ से देखिए, उत्तर से लेकर के और ये साउथ तक जो है पैरेलल चलता है वेस्टर्न कोस्ट के। Most of the major rivers of the peninsular, और ये पेनिनसुलर जो प्लेटू है इसकी अधिकांश नदियाँ such as the Mahanadi, the Godavari, the Krishna and the Kaveri flow eastwards. ये जो सभी नदियाँ हैं ये पूर्व दिशा की ओर बहती हैं, पूर्व दिशा की ओर बहती हुए, पूर्व दिशा की तरफ ये बहती हैं and drain into the Bay of Bengal, और बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती हैं। इसलिए ये नदियाँ जो हैं, these rivers make deltas at their mouth, अपने मुहाने पर ये नदियाँ जो हैं डेल्टा बनाती हैं। जबकि हम जो पश्चिम दिशा की तरफ बहने वाली जो नदियाँ हैं उन नदियों के एक अलग जो एक्टिविटीज़ है, इरोजनल एक्टिविटीज़ है, वो देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर दे there are Numerous small streams flowing west of the Western Ghats. देखिए जो हमारा पश्चिमी घाट है, पश्चिम घाट के पश्चिम दिशा में भी बहने वाली बहुत सी नदियाँ हैं। इन नदियों के अंदर कौन-कौन सी नदियाँ शामिल हैं वो देखिए। इन नदियों में हमारी प्रमुख रूप से Narmada, the Tapi are the only long rivers. इनमें अगर जो सबसे बड़ी नदी देखें हम तो सबसे बड़ी नदियों के अंदर नर्मदा है, ताप्ती है, और आप ये जो हैं प्रमुख बड़ी नदियां हैं which flow west and make estuaries. यहाँ पर आपको वर्ड नज़र आ रहा है एस्चुरीज। तो ये नदियाँ देखो, हमने जो पूर्व दिशा में नदी बह रही हैं वो नदियाँ जो हैं डेल्टाओं का निर्माण करती है, जबकि पश्चिम दिशा में बहने वाली नदियाँ जो हैं ये एस्चुरी का निर्माण करती हैं, ज्वार नद का निर्माण करती हैं। ज्वार नद एक ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पर नदियाँ पहाड़ों से निकल करके और तटों को काटते हुए एक ऊंचे क्षेत्र से समुद्र के अंदर गिरती हैं, उस एरिया को ज्वार नद बोला जाता है। The drainage basin of the peninsular rivers are comparatively smaller in size. और जो पश्चिमी तट पर बहने वाली जो नदियां हैं, पश्चिम दिशा में बहने वाली जो नदियां हैं, या हम ये कहें कि प्रायद्वीप की जो नदियां हैं, उन नदियों का हिमालय नदियों की अपेक्षा छोटा अपवाह तंत्र है। अब यहाँ पर देखिए हम एक एक नदी को, जो हमारे नदियां हैं पेनिनसुलर की, उन नदियों का हम डिस्कस करते हैं one by one. Narmada rises in the Amarkantak hills. Narmada नदी जो है वो अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है, इन मध्य मध्य प्रदेश के अंदर अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। It flows towards the west in a rift valley. और रिफ्ट वैली के अंदर, रिफ्ट वैली ऐसी वैली होती है जिसके किनारे खड़े होते हैं और जो बॉटम है वो स्टीप होता है, तो ऐसी वैली को रिफ्ट वैली कहते हैं। Formed due to faulting. Faulting होता है ये वलन वगैरह जो होता हो जाते हैं पहाड़ों के अंदर, और फोल्टिंग की वजह से या वलन की वजह से इनके अंदर इन पहाड़ियों का निर्माण होता है, ये घाटियाँ जो होती हैं इनका निर्माण होता है। It's in on its way, अपने मार्ग में, on on its way to the समुद्र सी, जब ये समुद्र की तरफ जा रही होती है तो उस रास्ते में the Narmada creates many picturesque locations. तो बहुत से दर्शनीय स्थल जो स्थलाकृतियाँ हैं वो बनाते हुए चलती है नर्मदा नदी। The marble rocks, Jin marble rocks से ये बहते हुए आगे बढ़ती है ये, वहाँ पर नियर जबलपुर, जबलपुर के पास मध्य प्रदेश के अंदर क्या करती है ये, जबलपुर में जो मध्य प्रदेश है वहाँ पर ये जो है where the Narmada flows through a deep gorge, जहाँ पर एक गहरा खड्ड बनाते हुए आगे बढ़ती है। एंड the Dhuandhar falls, इस प्रकार से वहाँ पर धुआंधार प्रपात बनाती है ये नदी। धुआंधार जो कि आपका जबलपुर के पास है, वहाँ पर ये बनाती है धुआंधार प्रपात। ये आपका नाइन्थ क्लास के अंदर चैप्टर है इंग्लिश के अंदर।
Where the river plunges over steep rocks, जहाँ से नदी जो है, जो तीव्र ढलान वाली जो चट्टानें हैं उन चट्टानों से नीचे उतरती है। Are some of the notable ones, ये उसके कुछ महत्वपूर्ण दर्शनीय स्थल हैं देखने के लिए ये इसके नर्मदा नदी के। तो नर्मदा नदी जो है आगे किस प्रकार से बहती हो देखिए इधर, यहाँ पर देखिए जिस प्रकार से गंगा के बारे में, चलो इसके अगर all tributaries of Narmada are very short, Narmada नदी की जो जितनी भी सहायक नदियाँ हैं वो सभी छोटी हैं और most of this join the main stream at right angles, और इसकी अधिकांश जो नदियाँ जो हैं सहायक नदियाँ हैं वो इसको समकोण पर आकर के मिलती हैं। The Narmada basin covers parts of Madhya Pradesh and Gujarat, और जो नर्मदा नदी है ये मुख्य तौर पर दो राज्यों के अंदर बहती है, या आपका मध्य प्रदेश और गुजरात के अंदर, मध्य प्रदेश वाला एरिया और गुजरात वाले एरिया के अंदर ये नदी बहती है। इसमें देखिए जिस प्रकार से गंगा नदी का जो के लिए एक प्रोग्राम, जो उसके सफाई का प्रोग्राम शुरू किया हो, उसी प्रकार से द नर्मदा रिवर कंजर्वेशन यानी नर्मदा नदी के संरक्षण का जो कार्यक्रम चलाया गया has been undertaken by the government of Madhya Pradesh by scheme named Namami Devi Narmade, यानी नमामि देवी नर्मदे के नाम से मध्य प्रदेश की सरकार ने नर्मदा नदी को स्वच्छ करने का जो अभियान चला रखा है उसके ज़रिए इसको स्वच्छ किया जा, जा रहा है मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा। You may visit their website, यहाँ पर बताया गया कि आप इसकी वेबसाइट पर जा कर के, गूगल पर सर्च करके वेबसाइट पर जा कर के नमामि देवी नर्मदे जो कार्यक्रम है उसके बारे में और अधिक जानकारी हासिल कर सकते हैं। उसके बाद आती है हमारी जो पश्चिम दिशा में बहने वाली प्रमुख नदी तापी। जो तापी नदी है, Tapi rises in the Satpura ranges, जो सतपुड़ा की जो पहाड़ियाँ हैं यहाँ से इसका उद्गम होता है in the Betul district of Madhya Pradesh, यानी मध्य प्रदेश से ही ये निकलती है। वो अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है या सतपुड़ा की पहाड़ियों से निकलते हुए बैतूल डिस्ट्रिक्ट जो है मध्य प्रदेश का वहाँ से निकलती है। It flows in a rift valley, ये भी जो है एक रिफ्ट वैली के मध्य से होते हुए बहती है, पैरेलल टू द नर्मदा, और नर्मदा के समानांतर बहते हुए चलती है। But it is much shorter in length, लेकिन ये नर्मदा नदी से काफ़ी छोटी है। <clears throat> Narmada नदी जो है उसकी लेंथ ज़्यादा है, लंबाई ज़्यादा है, लेकिन इस नदी की, तापी नदी की लंबाई जो है छोटी है। Its basin covers parts of Madhya Pradesh, Gujarat and Maharashtra. देखिए उसका जो अपवाह क्षेत्र था वो मध्य प्रदेश और गुजरात था, इसका जो क्षेत्र है इसमें महाराष्ट्र का भी कुछ हिस्सा आ जाता है। ये तीन राज्यों से होकर के बहती है। The coastal plains between Western Ghats and the Arabian Sea are very narrow. देखिए पश्चिमी घाट और पश्-, ये जो अरब सागर है आपका, इसके बीच जो है तटीय मैदान की एक संकरी पट्टी है। Hence the coastal rivers are short, इसलिए क्योंकि इस मैदान का आकार संकरा है इसलिए इन नदियों का अपवाह क्षेत्र भी बहुत ही छोटा है। The main west flowing rivers are, देखिए यहाँ पर प्रमुख दो नदियों का हम ऑलरेडी ऊपर डिस्कस कर चुके हैं, नर्मदा और तापी। यहाँ पर और जो छोटी नदियाँ पश्चिम की दिशा में बहती हैं उनमें साबरमती, माही, भरतपूजा और पेरियार, ये प्रमुख नदियाँ हैं। साबरमती आपके गुजरात में है, माही आपके महाराष्ट्र में पड़ती है, भरतपूजा ये कर्नाटक और गोवा के बीच की नदी है, पेरियार जो है ये आपकी केरला के अंदर नदी पाई जाती है। इसमें अगली लाइन में यही पूछा गया है कि find out the states in which these rivers drain in water, किस कौन कौन से राज्यों से होकर इनका जल प्रभावित होता है। ये अभी मैंने आपको बताया कि साबरमती गुजरात में है, माही भी महाराष्ट्र और गुजरात के बॉर्डर पर है, भरतपूजा और ये कर्नाटक और महाराष्ट्र में, और केरला जो ये पेरियार है ये केरला की राजधानी, केरला में है, केरला में प्रभावित होने वाली प्रमुख नदी है। अब यहाँ की जो सबसे प्रमुख नदी जिससे विभिन्न एग्जाम्स के अंदर महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं वो नदी है आपकी गोदावरी, सॉरी गोदावरी नदी है। गोदावरी नदी को जो दक्षिण गंगा के नाम से भी, ओल्ड गंगा के नाम से भी जाना जाता है और प्रायद्वीप पठार की सबसे लंबी नदी है ये गोदावरी नदी। देखिए the Godavari is the largest peninsular river. Godavari जो है वो प्रायद्वीप, प्रायद्वीपीय भाग की सबसे लंबी नदी है। It rises from the slopes of the Western Ghats in the Nashik district of Maharashtra. Maharashtra की जो नासिक डिस्ट्रिक्ट है, नासिक जिला है, वहाँ से ये नदी निकलती है। उनकी पहाड़ियों से, वेस्टर्न घाट की जो उन छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं वहाँ से ये नदी निकलती है। Its length is about 1500 kilometre, यानी इसकी जो टोटल लंबाई है वो 1500 किलोमीटर है। It drains into the Bay of Bengal, ये जो बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है। Its drainage basin is also the great largest among the peninsular rivers, और इसका अपवाह जो क्षेत्र है वो भी दक्षिण भारत की जो नदियाँ हैं उनमें सबसे लंबा अपवाह क्षेत्र है। The basin covers parts of Maharashtra, यानी ये नदी जो है लगभग 50% महाराष्ट्र के अंदर बहती है, मध्य प्रदेश के अंदर बहते हुए मध्य प्रदेश, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश, जो 50% इसका जल है वो महाराष्ट्र के पास, महाराष्ट्र में अपवाहित होता है, महाराष्ट्र के द्वारा यूज किया जाता है। बाकी जो है मध्य प्रदेश, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के द्वारा इसका जल जो है प्रयोग में लाया जाता है। The Godavari is joined by a number of tributaries, और जब ये नदी अपने मुहाने की तरफ बढ़ रही होती है तो इसमें बहुत सी सहायक नदी आकर के मिलती हैं, सच एज पूर्णा, इसकी जो सहायक नदियाँ हैं Purna, the Wardha, the Pranahita, Manjra, Wainganga and Penganga. इनमें देखिए मंजरा, वैनगंगा और पैनगंगा जो हैं ये इसकी सबसे लंबी सहायक नदियाँ हैं, ये सबसे बड़ी सहायक नदियाँ हैं तीनों, मंजरा, वैनगंगा और पैनगंगा। और यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है? दक्षिण भारत की गंगा गोदावरी को कहा जाता है। कई बार इसके जो लेंथ है उससे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और पिछली बार एक किसी एग्जाम में मैंने देखा था कि ये जो गोदावरी नदी है ये किस ओर ड्रेन करती है, यानी किस समुद्र में, किस वाटर बॉडीज़ के अंदर जा कर के विलीन होती है, तो ये बंगाल की खाड़ी में जा कर के विलीन हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए because of its length and the area it covers, इसकी लंबाई और जिस क्षेत्र में से होते हुए ये बहती है, it is also known as Dakshin Ganga. तो ये दक्षिण गंगा के नाम से भी जानी जाती है। क्यों जानी जाती है वो अभी मैंने बताया, क्योंकि इसकी लंबाई, इसका जो अपवाह क्षेत्र है उसकी वजह से ये हाईलाइट किया है मैंने आपको वर्ड, इसको इसके ऊपर आपको स्ट्रेस करना है, इस वर्ड को आपको माइंड के अंदर सेट कर लेना है कि दक्षिण गंगा के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है, गोदावरी नदी जानी जाती है। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं आपका महानदी के बारे में। महानदी जो कि महत्वपूर्ण नदी है, ये भी एक दक्षिण भारत की। तो यहाँ पर देखिए the Mahanadi rises in the highlands of Chhattisgarh. Chhattisgarh की जो उच्च भूमियाँ हैं, यानी छत्तीसगढ़ पुराने समय में मध्य प्रदेश का ही एक हिस्सा हुआ करता था। It flows through Orissa to reach the Bay of Bengal. Bengal की खाड़ी में गिरने से पहले ये उड़ीसा से होते हुए बहती है। The length of the river is about 880 kilometre, यानी 860 किलोमीटर इसकी लेंथ है, इसका अपवाह क्षेत्र है। Its drains drainage basin is shared by Maharashtra, Chhattisgarh, Jharkhand and Orissa. इसका जो अपवाह क्षेत्र है वो महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड और उड़ीसा के अंदर से ये नदी प्रभावित होते हुए आगे बहती है। तो इसके बारे में कम दिया हुआ है, ये इतनी महत्वपूर्ण नदी नहीं है। इसके ऊपर जो आगे हम लेक्स के बारे में डिस्कस करेंगे उनमें से एक क्वेश्चन बनेगा आपका लेक्स के ऊपर। आगे है कृष्णा नदी। कृष्णा के कृष्णा जल विवाद पढ़ा होगा आपने, कावेरी जल विवाद है, कृष्णा जल विवाद है। ये जो नदियां हैं इनके ऊपर विभिन्न राज्यों के अंदर जिनसे ये प्रवाहित होती हैं उनमें विभिन्न प्रकार के जो हैं क्या बनते हैं आपके विवाद हैं, डिस्प्यूट्स हैं विभिन्न स्टेट्स के बीच। तो देखिए कृष्णा नदी rising from spring near Mahabaleshwar, Mahabaleshwar के पास से ये निकलती है, एक झरने से निकलती है। The Krishna flows for about 1400 kilometre, यानी दक्षिण भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है ये। सबसे लंबी नदी के बारे में हमने जाना कौन सी थी आपकी, गोदावरी। उसके बाद है आपका कृष्णा नदी जो कि 1400 किलोमीटर लंबी है और reaches the Bay of Bengal, और ये भी बंगाल की खाड़ी में मिलती है। इसकी जो प्रमुख सहायक नदियां हैं the Tungabhadra, the Koyna and Ghataprabha. ये घटप्रभा, द मूसी, ये जो मूसी नदी है, मूसी नदी के तट पर आपका हैदराबाद बसा हुआ है। And the Bhima are some of its tributaries, इसके प्रमुख सहायक नदियां हैं। Its drainage basin is shared by Maharashtra, Karnataka and Andhra Pradesh. इसका जो अपवाह क्षेत्र है महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के अंदर है। उसके बाद आपकी आ जाती है कावेरी नदी। Kaveri basin, the Kaveri rises in the Brahmagiri range of the Western Ghats. जो पश्चिमी घाट के वेस्ट, अपने जो ब्रह्मगिरी श्रृंखला है वहाँ से ये कृष्ण कावेरी नदी निकलती है। And it reaches the Bay of Bengal in the south of Cuddalore in Tamil Nadu. Tamil Nadu के जो कुडलोर है उसके दक्षिण से होते हुए ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। The total length of the river is about 760 kilometre और उसकी जो कुल लंबाई है वो 760 किलोमीटर है। इट्स मेन ट्रिब्यूटरीज आर, इसकी ट्रिब्यूटरीज को याद करने का एक आसान तरीका है नवती नीति, या देखिए इसमें दो के अंदर ये अमरावती है और इधर आपकी हेमावती है। इनके अंदर दोनों के अंदर देखिए क्या आया हुआ है, इन दोनों के अंदर आपको वती मिलेगा, वती, अमरावती, हेमावती। और नेक्स्ट जो हैं यहाँ पर एक भवानी, एक काबिनी, लास्ट के अंदर नी, काबिनी, और इनके अंदर लास्ट में वती। ये इसकी चार प्रमुख महत्वपूर्ण सहायक नदियां हैं। ये चार नदियां, आ, आ, ये आपके जो अमरावती, हेमावती, भवानी और काबिनी, ये इसकी प्रमुख चार सहायक नदियां हैं। Its basin drains parts of Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. और इसका अपवाह जो क्षेत्र है वो कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु के अंदर है। डू you know, देखिए यहाँ पर इसके संबंध, इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी दी हुई है। The river Kaveri makes the second largest waterfall in India. जो कावेरी नदी है ये भारत का दूसरा बड़ा जलप्रपात बनाती है, known as Shiva Samudram falls, जिसका कि नाम शिव समुद्रम वाटरफॉल है, जलप्रपात है। The hydro electric power generated from the falls is supplied to Mysore, Bengaluru and the Kolar gold field. इसकी जो, इससे जो यहाँ से जो बिजली उत्पन्न की जाती है शिव समुद्रम से, ये मैसूर, बंगलोर और जो कर्नाटक की कोलार सोने की खान है उसको सप्लाई कर दी जाती है। यहाँ पर देखिए दूसरा नाम पूछा, the name of the biggest waterfall in India. Bharat के अंदर पाया जाने वाला जो सबसे बड़ा जलप्रपात है उसका नाम बताइए, वो है जोग। और जोग जो है ये आपका कर्नाटक के अंदर है, ये भी आपका, अ, कर्नाटक के अंदर ही पड़ता है। और इसको देखिए, यहाँ पर देखिए, beside these major rivers there are some smaller rivers flowing towards the east. पश्चिम की दिशा में बहने वाली कुछ और प्रमुख नदियाँ हैं जो पश्चिम, सॉरी, पूर्व की दिशा में बहने वाली कुछ और प्रमुख नदियाँ हैं। The Damodar, the Brahmani, the Baitarani and the Subarnarekha are some notable examples. ये कुछ चार महत्वपूर्ण नदियाँ और हैं जो कि दामोदर है जिसको कि पश्चिम बंगाल का शोक बोला जाता है, ब्राह्मणी है, बेतरणी है और सुवर्ण रेखा, जिसके तट पर, सुवर्ण रेखा के तट पर आपका टिस्को जो बसा हुआ है जमशेदपुर के अंदर, जो टाटा ने अपनी फैक्ट्री लगा रखी है, Tata iron and steel industry limited, वो यहाँ पर लगी हुई है। तो यहाँ पर बताया गया है कि इन नदियों को आप अपने मानचित्र में देखिए। 71% of the world surface is covered with water. देखिए विश्व का इकहत्तर प्रतिशत भाग है वो जल से घिरा हुआ है, but 97% of that water is salty. लेकिन उस जल का सत्तानवे प्रतिशत भाग क्या है, अक्षारीय है। ऑफ the three percent, उसके बाद जो तीन परसेंट जो जल बच गया that is available as fresh water, जो कि ताज़ा जल के रूप में उपलब्ध है। Three quarters of it is trapped as ice. तो इसका तीन चौथाई जो जल है वो बर्फ़ के रूप में पाया जाता है, और बर्फ़ जब पिघलती है ग्लेशियर्स के तौर पर तो वो नदियों में आता है, धरातलीय जल के रूप में चला जाता है, जो कि हमारे लिए मानव उपयोग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। आज हमने दक्षिण भारत की जो प्रमुख नदियाँ हैं उनके बारे में पढ़ा, उनका अपवाह क्षेत्र पढ़ा, किधर इनका ड्रेन क्षेत्र है, कौन-कौन से क्षेत्र से निकलती हैं। नेक्स्ट जो है हम जो भारत के प्रमुख लेक्स हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे, और उसके बाद जो है इनका भारतीय उसमें क्या महत्वपूर्ण स्थान है, नदियों का भारतीय जो डेवलपमेंट है या इकोनॉमिक है, या इनके अंदर भारत का क्या महत्वपूर्ण योगदान, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए thank you, have a nice day.